कि मैं कल हमारे एक वरिष्ट पत्रकार है आज कल शेद किसी चैनल में नहीं है रवीश जी उन्हें विवरण दिया इस गटना करम का मुझे बड़ी पीड़ा हुए कि लोग क्या सोच रखते हैं रवीश जी को मैं जरूर बोलना चाहूंगा चोधरी देविलाल जी के सीवन जीवन से उनके असूलों से जन्नाइक दिन्ता पार्टी की विचार धारा को हमने आगे ले जाने का काम किया और अर्याणा प्रदेश के हित के लिए साड़े चार साल उस सरकार में थे और इनने आखरी दिन तक चर्चाए रखी विश्वास रखा आपको वो दिन भी याद होगा पांथ साल में इंडिये की एक बैठेक हुई डॉक्टर जे शिंग चोटाला जी गए मैं गया और अंत में बिना चर्चा को विराम दिये क्या फैसला किया साथियों एक चीज मैं बोल सकता हूँ कोई कहता हो कि जे जे पी सरकार में दुबारा इसले नहीं गई भी कि उसका फाइदा बीजे पी को मिलेगा फाइदा नुक्सान कौन तेह करता है कौन तेह करता है कि सत्ता में किस को लाके बिठाना ये तो आप लोग तेह करते हो अर्ष से फर्ष पे भी लाने का काम और फर्ष से अर्ष से भी ले जाने का काम साथियो हमने तो क्या बोला था कि हम दो सीटों पर चुनाव लड़ने के लिए त्यारी कर रहे हैं और ये तो जग जाहिर है बिवाणी महंदरगेट की लोग सबाओ इसार लोग सबाओ प्राठमिक्ता के तोर पर जन्नाइक जन्तला पार्टी ने त्यारी करी तो गठवंदन धरम को सोचते वे दो सीटों पर करी साथियो 51 जो जो नहीं पहुचा पाए तीन जार तो पहुचा दी 14 फसले MSP पर खरीदी एक लाख करोड रुपया DBT के माद्यम से किसान के खाते में डाला ये इसले ही था किसान की सुद लेनिये राज में बैठे थे झाला